आप अज्यूम कीजिए कि आपकी पोस्टिंग पीडिया की ओपीडी के अंदर लगी हुई है एंड आपके पास एक मदर आती है अपने बेबी को लेकर एंड उस मदर की क्या कंप्लेन होती है कि जो मेरा बेबी है इसे काफ़ी दिनों से दस्त लगे हुए हैं एंड दस्त को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Diarrhoea. ओवरऑल जो बेबी है वो किसका पेशेंट है? Diarrhoea का पेशेंट है। एंड जब आप Diarrhoea का ट्रीटमेंट लिखते हो तो आपको ट्रीटमेंट के अंदर दो चीज़ें जरूर लिखनी पड़ेगी और वो क्या होती है? ORS and zinc. And ये क्या है? This is ORS pouch and अभी मेरे पास Zinc अवेलेबल नहीं है तो मैं आपको यहाँ पर फोटो दिखा रहा हूँ। तो ये क्या है? This is zinc syrup, साफ साफ लिखा है Zinc एसीटेट ओरल सॉल्यूशन, यानी कि दिस इज Zinc सिरप। अरे यार बच्चों को सिरप ही लिखते हैं ना, टेबलेट क्यों लिखेंगे? एंड अभी हम क्या बात करने वाले हैं Zinc की डोज की। तो देखिए Zinc की डोज को आपको टू पॉइंट के अंदर याद करना है। पहला पॉइंट क्या है कि जो बेबी है अगर वो सिक्स मंथ से छोटा है तो Zinc की कितनी डोज चलेगी? Ten milligram per day for fourteen days. And जो बच्चा है अगर वो छः महीने से बड़ा है तो Zinc की कितनी डोज चलेगी? Twenty milligram per day for fourteen days. Overall बात न्यू है कि Zinc को हमें देना है चौदह दिन के लिए।